आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। भाई मेरी सपनों की नगरी तो Lucknow है, क्योंकि यहाँ पे ही मेरे सपने पूरे हुए। 2003 से मैं Lucknow में रह रहा हूँ और काफ़ी मुझे अपॉर्चुनिटीज़ आई कि मैं बाहर चला जाऊँ, बट मैं छाड़ता ही नहीं। ये शहर एडिक्टिव है। भारत के कुछ शहर मुझे सबसे खूबसूरत लगते हैं, जैसे पुणे। पुणे अगर आप जाओगे, वैसे उसका पूरा नाम पूना था, पुणे अगर आप जाओगे तो वहाँ पे अगर आप एक महीने रह गए तो आपको आने का मन नहीं करेगा। भोपाल बहुत खूबसूरत है और Lucknow बहुत ज़्यादा सुंदर है, बहुत अच्छा है, बहुत ही सुकून है यहाँ पे, मुस्कुराइए आप Lucknow में हैं, तहजीब। सो Lucknow का नाम Laxman Nagri होगा क्या? बात करेंगे इसकी। ये बात कहां से आ रही है? वैसे बहुत टाइम से इस बात को बोला जा रहा है, Lucknow, गाजीपुर और बहराइच को चेंज करिए, ये बताया जा रहा है। अभी अगर हम बात करते हैं तो ये डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर, अब डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर की बात है ये, उन्होंने ये बात बोली है। मीटिंग की इन्होंने और मीटिंग में इन्होंने ये बात रखी कि Lucknow का नाम चेंज होना चाहिए। आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में आप बताइएगा। क्या अच्छा लेक्चर सुन लीजिए फिर बताइएगा मुझे। UPSC प्रीलिम्स क्रैकर, ये जबरदस्त कोर्स हमने आईएएस के लिए निकाला है, इसको आप जरूर अवेल करें। मात्र 3500 का है और ये 13 फरवरी तक ही कूपन कोड वैलिड रहेगा UPSC 2023। फिर हम सेल बंद कर देंगे, बैचेस क्लोज हो जाएंगे, तो लाइव टेस्ट सीरीज आपको मिलेगी। टेस्ट सीरीज का डिस्कशन भी होगा। पिछले साल जो टेस्ट सीरीज दी थी उसमें सीधा 35 क्वेश्चन आए थे। फिर उसके बाद आपको 1.5 साल के current affairs, सी सैट और हर हफ्ते 3 क्लास, यानी कि तकरीबन 10,000 से करीब क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस करवाए जाएंगे। नहीं तो आप हमारे टेस्ट सीरीज भी ले सकते हो, टेस्ट सीरीज पर लाइव डिस्कशन, बहुत जबरदस्त आपको नॉलेज मिलेगी और आप UPSC आईएएस निकाल लोगे। तो यूपी के deputy chief minister Brajesh Pathak ने यही बोला है कि Lucknow का नाम चेंज करो, और Lucknow को Laxman Nagri बोला जाता था या Lakhanpur. My name is Lakhan. अब देखिए लक्ष्मण की अगर बात करते हैं तो भगवान लक्ष्मण, मतलब भगवान राम के भाई लक्ष्मण, लक्ष्मण जी ने भगवान राम को यह नगरी गिफ्ट की थी। और इतिहास अगर आप देखो, वैसे Lucknow का इतिहास मैंने कवर किया है। एक मिनट, एक मिनट रुकिएगा जरा, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं तो Lucknow का इतिहास मैंने ऑलरेडी कवर किया हुआ है। तो उसको पहले यह बात सही है कि इसको Laxman Nagri ही बोला जाता था, बट फिर उसके बाद जब नवाब आए, आसफुद्दौला, जो कि सबसे बड़े नवाब माने जाते हैं, जिन्होंने पूरे Lucknow का कायाकल्प कर दिया, पलट के रख दिया। फिर वाजिद अली शाह 1856, वो तो खैर सभी को पता है कि किस तरीके से किस सब्सिडी अलायंस, मतलब वो इतने ज्यादा लोकप्रिय थे कि पूरी की पूरी जनता ही उनके पीछे खड़ी हो गई थी, है ना। बेगम हजरत महल, तो ये तो खैर इतिहास है, वो मैंने पूरा कवर किया, आप देखिएगा। तो Laxman Nagri ही इसको बोला जाता था, बट आसफुद्दौला ने इसका नाम चेंज किया। अब देखिए इतिहास में जो नाम था वो यहां पे रखने की जद्दोजहद चल रही है, और ऐसा नहीं कि पहली बार नाम चेंज हुआ है।
हर सरकार अपने हिसाब से नाम चेंज करती है, जैसे अखिलेश यादव ने भी बहुत सारे नाम चेंज किए थे, हम उसकी भी बात करेंगे। अच्छा सुनिए, कल मैं वर्सेस सीरीज में अखिलेश यादव वर्सेस योगी आदित्यनाथ, इन दोनों पे कंपैरिजन लेके आऊंगा। वैसे आपको बता दूं कि अभी Lucknow में जी ट्वेंटी समिट चल रही है, शहीद पथ पूरा का पूरा मतलब समझ लीजिए सज गया, रातों रात रोड बन गई भाई, क्या बात है। ऐसी जी ट्वेंटी समिट हर जगह हो जहां रातों रात रोड बन जाए। सो गवर्नमेंट जो है ये सिचुएशन को अपडेट करेगी। और जैसा कि हमने बताया कि भदोही में डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर सबके साथ मीटिंग की और उसके बाद स्कीम्स डेवलपमेंट के साथ साथ उन्होंने बोला कि भाई क्यों नहीं, क्यों नहीं Lucknow का नाम Laxman Nagri होना चाहिए, लखनपुरी होना चाहिए, ठीक है। साथ ही साथ इन्होंने वहां पे अटल बिहारी वाजपेयी की मूर्ति का भी उद्घाटन किया, बहुत बड़ी मूर्ति। तो ये बहुत बड़ा स्टेटमेंट है, है ना। बीजेपी एमपी संगमलाल गुप्ता ने बोला कि Lucknow का नाम चेंज होना चाहिए। बहुत बड़ा स्टेटमेंट क्यों है? इसलिए क्योंकि ये डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर बोल रहे हैं, ठीक है ना। तो अगर इतने अपर लेवल से ये बात आ रही है तो डेफिनेटली सुगबुगाहट है और हो भी सकता है। इलाहाबाद का नाम प्रयाग हुआ है, समझ रहे हो, तो तैयार रहो हर एक चीज के लिए। तो एवरीबॉडी नोज that Lucknow जो है it was the city of Laxman, और हम सबको पता है कि यही लक्ष्मण जी ने भगवान राम को सिटी गिफ्ट की थी। और अयोध्या भी यहाँ पे ज्यादा दूर थोड़ी ना है। अभी मैं अयोध्या गया था तो नागेश्वर मंदिर और हनुमानगढ़ी, ठीक है, हनुमानगढ़ी में तो भी बहुत ज्यादा भीड़ है, तो पूरा अयोध्या क्या टूटा हुआ है क्योंकि अभी राम मंदिर बन रहा है, शिलान्यास हो गया है, तो अगले दो साल में राम मंदिर कंप्लीट होगा, तो वो यहीं से ही होके जाता है, एक सौ तीस किलोमीटर की दूरी पे है। तो इसीलिए बोला जा रहा है कि भाई इतिहास में हमारा ये नाम था और अभी ये नाम आप रख नहीं रहे हो। साथ ही साथ बहराइच और गाजीपुर के भी नाम चेंज करने की बात की गई है। बहराइच का नाम सुहेलदेव राज, सुहेलदेव की बात की गई है, सुहेलदेव राजा, और विश्वामित्र नगर गाजीपुर का नाम। सुहेलदेव की बायोग्राफी मैंने रिव्यू किया भैया, जबरदस्त। अब देखिए ये जो है ना सरनेम पे बहुत ज्यादा कंट्रोवर्सी रहती है, तो सरनेम पे फिलहाल मैं नहीं जाऊंगा, ठीक है। ये सब कोटेड है, आप देख सकते हैं इसको, नेट पे भी देख सकते हैं। तो यहां पे ये नाम, दो नाम जो है वो चेंज करने की और कोशिश की गई है। अब अखिलेश यादव या फिर योगी आदित्यनाथ कौन रीनेम करने वाला है? देखिए योग, अगर अखिलेश यादव की बात करें तो ये भी आप देख सकते हैं कि प्रबुद्ध नगर का नाम चेंज हुआ, शामली रखा गया तीस सात दो हजार बारह में अखिलेश यादव। तो अखिलेश यादव ने भी नाम चेंज किए हैं। भीमनगर का नाम संभल रखा गया, अगेन तीस तीस को ही बहुत सारे नाम जो है वो चेंज हुए। फिर पंचशील नगर का नाम हापुड़, जब आप जाते हो गाजियाबाद तो बीच में हापुड़ पड़ता है कि नहीं, ठीक है, साठ किलोमीटर की दूरी पे है, तो वो भी अखिलेश यादव ने किया। महामाया नगर का नाम हाथरस रखा गया, अगेन अखिलेश यादव। ज्योतिबा फुले का नाम अमरोहा रखा गया, अखिलेश यादव। काशीराम नगर का नाम कासगंज कर दिया गया, अखिलेश यादव। छत्रपति शाहूजी नगर का नाम अमेठी रख दिया गया, अखिलेश यादव। रमाबाई नगर का नाम कानपुर देहात रख दिया गया, अखिलेश यादव। संत रविदास नगर का नाम भदोही रखा गया, अखिलेश यादव। अब ये अगर आप नाम देख लो, ठीक है, ज्योतिबा फुले, भाई ज्योतिबा फुले से महान कोई होगा या फिर संत रविदास से महान कोई होगा, छत्रपति शाहू जी महाराज, काशीराम। तो ये आप देखो कि नाम यहाँ पे अखिलेश यादव ने भी चेंज किए। फिर योगी आदित्यनाथ ने तो भैया छक्का ही मार दिया सीधा, इलाहाबाद का नाम प्रयागराज हो गया, फैजाबाद का नाम अभी अयोध्या हो गया, ठीक है ना। तो ये योगी आदित्यनाथ ने चेंज किया है। तो अगर कंपैरिजन करो तो सारे के सारे सीएम नाम चेंज करते हैं। मुगल सराय जंक्शन का नाम दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन हो गया, इलाहाबाद का नाम प्रयाग, ये इलाहाबाद का नाम तो सबसे बड़ा, और उत्तरांचल का नाम उत्तराखंड हो गया, है ना। नाम चेंज होते रहते हैं, आप इसमें परेशान मत होइए। लेकिन देखिए मेरा एक चीज मानना है, नाम जरूरी है, बट अगर नाम चेंज करने से व्यापारियों को दिक्कत, क्योंकि वो कहते हैं देखिए अब सब कुछ चेंज हमको भी करना पड़ेगा, क्योंकि देखिए भाई हम सब भारत का हिस्सा है, ये तो है ही है। अब हिस्ट्री है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इतिहास बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। लेकिन अगर कुछ भी चेंज करने से आम जनता को प्रॉब्लम हो रही है तो मेरे हिसाब से वो नहीं करना चाहिए। बाकी अगर आम जनता को प्रॉब्लम नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि भाई ये जो डिसीजन है वो आला कमान के ऊपर ही रहता है। तो गुड़गांव का नाम गुरुग्राम, हम सबको पता है कि यहां पे गुरु द्रोणाचार्य की नगरी है ये। तो गुरु द्रोणाचार्य महाभारत के, क्या दुनिया के सबसे महान गुरु अर्जुन को सिखाने वाले गुरु द्रोण, उनके नाम पे गुरुग्राम रखा गया। तो गुड़गांव का भी नाम गुरुग्राम चेंज हुआ 2016 में। बैंगलोर, बेंगलुरु अगेन 890 कॉमन एरा, उससे बहुत पहले जब यहां पे आ, क्योंकि देखिए साउथ में वैसे भी आ, इस्लाम कभी पहुंचा नहीं था, तो ये इंस्क्रिप्शन में इतिहास कभी भी नाम चेंज करते हैं ना तो इतिहास को ही खंगाला जाता है। क्या हमको रिकॉर्ड्स मिलते हैं, क्या कोई ऐसी प्रतिलिपि है, क्या कोई ऐसी किताब लिखी गई है या कोई ऐसा इंस्क्रिप्शन है। अब यहां पे अगर बात करते हैं तो बेगूर इंस्क्रिप्शन में ये नाम बंगलुरु था, तो इसीलिए इसको नाम दिया गया। देन बॉम्बे मुंबई हो गया। बॉम्बे भाई, बॉम्बे तो बॉम्बे है, सपनों की सिटी। एक समय बॉम्बे कुछ नहीं हुआ करता था, बेकार था एकदम, मतलब समझ लीजिए कि नथिंग वाज देयर, बड़ा मुश्किल था। फिर उसके बाद सात आइलैंड, ब्रिटिशर ने बोला कि अरे ये तो बॉम्बे है और ये तो भैया हम करोड़ों कमा सकते हैं, तो बॉम्बे प्रेसिडेंसी वहां पर ब्रिटिशर ने फिर उसको पूरा डेवलप करना शुरू किया। तो बॉम्बे टू मुंबई, अब अगेन सिक्सटीन सेवनटीन की बात करते हैं तो इसको मुंबई बोला जाता था 1525 में, देन इसको पंद्रह में बॉम्बे हो गया, फिर इसके बॉम्बे, देन बॉम्बे 1538 में, बूनबे से सिक्सटीन सोलह सौ नब्बे में, मुंबई पुर्तगाली नाम था। तो ऐसे करते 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 बड़ा दिक्कत। देन उसके बाद बॉम्बे से मुंबई ये 1996 में हुआ। अब वही चीज है कि जो इसका नाम है, ठीक है, the term Mumba Maha Amba the patron goddess, तो महाअंबा से ये नाम लिया गया है मुंबई। हमारे जो नाम है, जो इतिहास में भी नाम बदले हैं ना, वो अगर आप देखो तो या तो ज्योग्राफिकल लोकेशन नहीं तो भगवान के नाम पे है, है ना।
ये चीज है। त्रिवेंद्रम से तिरुवनंतपुरम, अगेन 1991 में इसका नाम चेंज किया गया। अब ये अगर बात करते हैं तो इसका मतलब लॉर्ड अनंत। अब यहां पे भी देखिए आपको भगवान डाइटी, क्योंकि देखिए हमारे जो पुराने, हमारे जो पूर्वज थे या हमारे जो पुराने राजा थे वो भगवान को बहुत ज्यादा मानते थे, और भगवान जो होता था वो अगेन एक ज्योग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन, प्रकृति का रिप्रेजेंटेशन होता था, तो इसीलिए उनके ऊपर नाम रखे गए। देन आगे बढ़ते हैं, पुणे से पूना से पूना हो, पूना था तो पूना से पुणे हुआ। अरे गजब अटक गया यार ये, एनीवे अटक जाता है कई बार, ठीक है, चलिए कोई बात नहीं, आप छोड़िए, ठीक है। तो त्रिचूर से त्रिचूर से त्रिशूर हुआ, बड़ौदा से वडोदरा हुआ, फिर मैसूरी से मैसूर से मैसूरू हुआ। तो ऐसे बहुत सारे नाम जो है वो चेंज किए गए हैं। मैं लास्ट में आपको पीपीटी भी दे दूंगा, मतलब पूरा इमेज दे दूंगा, ठीक है, उसमें ये नाम और क्रोनोलॉजी जो है वो बताई गई है। तो नाम चेंज होते रहते हैं, है ना, लेकिन वही बात है कि अगर नाम चेंज होने से किसी अगर आम इंसान को प्रॉब्लम हो रही है, व्यापारी को प्रॉब्लम हो रही है, तो फिर वो चेंज करने का कोई मतलब नहीं, क्योंकि देखिए अब जो हो गया सो हो गया, अब जो है वो हमको करना है। बट अगर किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है तो बिल्कुल चेंज करिए, है ना। सारे सीएम जो है सब लोग चेंज करते रहते हैं और इतनी ज्यादा उस पर कॉन्ट्रोवर्सी भी नहीं होनी चाहिए। खैर पॉलिटिक्स है तो कॉन्ट्रोवर्सी होगी ही होगी। तो आई होप ये लेक्चर आपको सही लगा होगा। हाँ ये देखो क्या बात है, ये देखो पूरी की पूरी पीपीटी आ गई। तो गुरुग्राम आप देख सकते हो, ठीक है, 2016 में, 2016 में ये जो नाम है ये गुरुग्राम चेंज हुआ। अब आप न्यू नेम्स और उसके बाद ओल्ड नेम पे आ सकते हो। देन उसके बाद 1995 बॉम्बे, 1974 वडोदरा, और ये बड़ौदा था। विजयपुरा का नाम रखा गया, फिर ये बीजापुर था उसको विजयपुरा कर दिया गया। तो बेलगांव का नाम बेलगावी हो गया, मैंगलोर का नाम मंगलुरु हो गया, चिकमंगलूर का नाम चिकमंगलुरु हो गया। वैसे भी अगर आप बात करते हैं साउथ में तो ऊ जरूर लग जाता है वहां पे। तो मैसूर का नाम मैसूरू हो गया, बंगलोर का नाम बंगलुरु। तो ये सब आप देख सकते हैं। मद्रास का नाम चेन्नई, कोचीन का नाम कोची, कल-, कैलकाटा का नाम कोलकाता, कानपुर का नाम कानपुर, ठीक है। तो ये चीज है। This is Siddhant Agnihotri signing off. हमारे कोर्सेज में आप जरूर एडमिशन लें। Thank you so much.